जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी को भादो पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। भाद्रपद माह की पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की उमा महेश्वर रूप में पूजा की जाती है। इस दिन उमा महेश्वर व्रत भी रखा जाता है। पूर्णिमा का व्रत रखने से मनुष्य को सुख, सौभाग्य एवं समृद्धि की प्राप्ति होती है। भादो मास की पूर्णिमा से ही पितृपक्ष की शुरुआत हो जाती है। पूर्णिमा के दिन ही चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है, इसीलिए इस दिन व्रत रखकर चंद्रदेव की भी विशेष उपासना की जाती है। तो आज हम सुनेंगे भादो पूर्णिमा की कथा, साथ ही साथ उमा महेश्वर व्रत की कथा। और द्वापर युग में एक समय की बात है कि यशोदा जी ने श्री कृष्ण से कहा कि हे कृष्ण, तुम सारे संसार के उत्पन्न करता, पोषण करता तथा संहार करता हो। आज कोई ऐसा व्रत मुझे बताओ जिसके करने से मृत्युलोक में स्त्रियों को विधवा होने का भय नहीं रहे तथा यह व्रत सभी मनुष्यों की मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला हो। तब श्री कृष्ण कहने लगे कि हे माता, तुमने अति सुंदर प्रश्न किया है। मैं तुमसे ऐसे ही व्रत को विस्तार पूर्वक कहता हूँ। सौभाग्य की प्राप्ति के लिए स्त्रियों को द्वात्रिंशत अर्थात बत्तीस पूर्णिमाओं का व्रत करना चाहिए। इस व्रत को करने से स्त्रियों को सौभाग्य संपत्ति मिलती है। यह व्रत अचल सौभाग्य को देने वाला और भगवान शंकर के प्रति मनुष्य मात्र की भक्ति को बढ़ाने वाला है। तब यशोदा जी कहने लगी कि हे कृष्ण, सर्वप्रथम इस व्रत को मृत्युलोक में किसने किया था, इस विषय में मुझसे विस्तार पूर्वक कहो। तब श्री कृष्ण कहने लगे कि इस भूमंडल पर एक अत्यंत ही प्रसिद्ध राजा चंद्रहास से पालित अनेकों प्रकार के रत्नों से परिपूर्ण कार्तिक नाम की एक नगरी थी। वहां पर धनेश्वर नाम का एक ब्राह्मण था और इसकी स्त्री अति सुशील और रूपवती थी। दोनों ही पति पत्नी उस नगरी में बड़े प्रेम के साथ रहते। घर में धन और धान्य की कोई भी कमी नहीं थी। उनको एक बड़ा दुख था कि उनके कोई संतान नहीं थी, जिस वजह से वह बहुत दुखी रहते थे। एक दिन एक बड़ा तपस्वी योगी उस नगरी में आया। वह योगी बाकी सभी घरों से भिक्षा मांगकर भोजन किया करता, लेकिन उस ब्राह्मण के घर से भिक्षा नहीं लिया करता था। एक दिन योगी गंगा किनारे भिक्षा मांगकर प्रेम पूर्वक खा रहा था कि धनेश्वर ने योगी को यह सब करते हुए देख लिया। अपनी भिक्षा के अनादर से दुखी होकर धनेश्वर योगी से बोले कि आप सभी के घरों से भिक्षा लेते हो, परंतु मेरे घर की भिक्षा कभी भी नहीं लेते, इसका क्या कारण है?
तब योगी कहने लगा कि हमारा धर्म हमें इस बात की अनुमति नहीं देता है, क्योंकि अभी आप गृहस्थ जीवन में एक सुख से वंचित है। आपके घर संतान होने पर ही मैं आपके घर से भिक्षा स्वीकार करूंगा। उन्होंने कहा कि जिसे संतान नहीं है उसके घर से भिक्षा लेने से मैं भी पतित हो जाऊंगा। धनेश्वर यह सब बात सुनकर बहुत ही दुखी हुआ और हाथ जोड़कर योगी के पैरों पर गिर पड़ा और दुखी मन से कहने लगा कि आप मुझे संतान प्राप्ति का उपाय बताइए। आप सर्वज्ञ हैं, मुझ पर अवश्य यह कृपा कीजिए। मेरे घर में धन की कोई कमी नहीं है, लेकिन संतान नहीं होने के कारण मैं अत्यधिक दुखी हूँ। आप मेरे इस दुख का हरण कीजिए। यह सुनकर योगी कहने लगे कि तुम चंडी की आराधना करो। ऐसा सुनकर वह धनेश्वर घर पर पहुंचा और उसने सारी बात अपनी पत्नी को कह सुनाई और वह खुद वन में चला गया। वन में पहुंचकर उसने चंडी की आराधना की और उपवास किया। चंडी ने धनेश्वर की भक्ति से प्रसन्न होकर सोलहवें दिन उसको स्वप्न में दर्शन दिए और कहा कि हे धनेश्वर, जा, तेरे पुत्र होगा, लेकिन उसकी आयु सिर्फ सोलह वर्ष की होगी। सोलह वर्ष की आयु में ही उसकी मृत्यु हो जाएगी। यदि तुम दोनों स्त्री और पुरुष बत्तीस पूर्णिमाओं को व्रत रखो तो वह दीर्घायु हो सकता है। जितना तुम्हारा सामर्थ्य हो उतने दिए जलाना और शिवजी का पूजन करना, लेकिन ध्यान रहे पूर्णमासी बत्तीस ही होनी चाहिए। सुबह होते ही तुम्हें इस स्थान पर एक आम का पेड़ दिखाई देगा, उस पर चढ़कर एक फल को तोड़कर अपने घर ले जाना। अपनी स्त्री को इस बारे में बताना। सुबह स्नान होने के बाद वह स्वच्छ होकर शंकर जी का ध्यान करके उस फल को खा ले। तब शंकर भगवान की कृपा से उसको गर्भ हो जाएगा। जब ब्राह्मण सुबह उठा तो उसे उस स्थान पर आम का पेड़ दिखाई दिया। वह उससे फल तोड़ने के लिए चढ़ा, लेकिन वह ब्राह्मण पेड़ पर चढ़ नहीं पा रहा था। यह देखकर उसे बड़ी चिंता हुई और उसने गणेश जी की उपासना की और कहने लगा कि हे दयानिधि, हे विघ्नों के विनाश करने वाले, हे मंगल कार्य को करने वाले, दुष्टों का नाश करने वाले, रिद्धि और सिद्धि को देने वाले, आप मुझे इतना बल दीजिए कि मैं अपनी मनोकामना को पूरी कर सकूं। इसके बाद वह पेड़ से फल तोड़कर अपनी पत्नी के पास पहुंचा। उसकी पत्नी ने अपने पति के कहे अनुसार इस फल को खा लिया और वह गर्भवती हो गई। देवी की कृपा से उन्हें बहुत सुंदर पुत्र प्राप्त हुआ। उसका नाम उन दोनों ने देवीदास रखा। माता और पिता के हर्ष और शोक के साथ वह बालक दिनों दिन बढ़ने लगा। भगवान की कृपा से बालक बहुत सुंदर था, सुशील और पढ़ाई लिखाई में भी वह बहुत ही निपुण था। दोनों पति पत्नी ने बत्तीस पूर्णमासी का व्रत रखा। जैसे ही उस बालक का सोलहवां वर्ष लगा, दोनों पति पत्नी बहुत दुखी हुए कि कहीं उनके पुत्र की मृत्यु न हो जाए। उन्होंने सोचा कि अगर हमारे सामने यह सब हुआ तो हम देख नहीं पाएंगे। ऐसा विचार करके उन्होंने देवीदास के मामा को बुलाया और एक वर्ष के लिए देवीदास को काशी में पढ़ने के लिए भेज दिया।
एक वर्ष के बाद उसे वापस लेकर आने के लिए कहा। देवीदास अपने मामा के साथ एक घोड़े पर सवार होकर चल दिया। उसके मामा को यह बात पता नहीं थी कि दोनों पति पत्नी ने बत्तीस पूर्णमासी का व्रत पूरा किया हुआ है। दूसरी तरफ मामा और भांजा दोनों रात गुजारने के लिए रास्ते में एक गांव में रुक गए। उस दिन उस गांव में ब्राह्मण की कन्या का विवाह होने वाला था। जिस धर्मशाला में वर और बाराती रुके हुए थे, उसी धर्मशाला में देवीदास और उसके मामा ठहर गए। उधर कन्या को तेल आदि चढ़ने के बाद जब लगन का समय आया तो वर की तबीयत खराब हो गई। वर के पिता ने अपने परिवार वालों से विचार विमर्श करके कहा कि यह देवीदास मेरे पुत्र के जैसा ही है, मैं इसके साथ लगन करा दूंगा और बाकी की रस्मों के काम मेरे बेटे के साथ पूरे हो जाएंगे। ऐसा कहने के बाद वर के पिता देवीदास को मांगने के लिए उसके मामा के पास गए और उन्हें सारी बातें कह सुनाई। मामा ने कहा कि कन्यादान में जो कुछ भी मिलेगा वह सब हमें दे दिया जाए। वर के पिता ने यह बात सहर्ष स्वीकार कर ली। इसके बाद देवीदास का विवाह कन्या के साथ संपन्न हो गया। इसके बाद वह अपनी पत्नी के साथ भोजन नहीं कर सका और मन में विचार करने लगा कि न जाने यह किसकी पत्नी होगी। यह सोचकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। तब वधू ने पूछा कि क्या बात है, आप उदास क्यों है? तब देवीदास ने अपनी पत्नी को सारी बात बता दी। तब कन्या कहने लगी कि यह ब्रह्म विवाद के विपरीत है, आप ही मेरे पति है, मैं हमेशा ही आपकी पत्नी रहूंगी, किसी अन्य की कभी नहीं। तब देवीदास ने कहा कि ऐसा मत कहिए, क्योंकि मेरी आयु बहुत कम है, मेरे बाद आपका क्या होगा। लेकिन उस कन्या ने देवीदास की बात नहीं मानी और कहने लगी कि स्वामी आप भोजन कीजिए। उसके बाद दोनों रात में सोने के लिए चले गए। सुबह देवीदास ने पत्नी को चार नगों से जड़ी हुई एक अंगूठी दी और एक रुमाल दिया और बोला कि हे प्रिय, इसे लो और संकेत समझकर स्थिरचित हो जाओ। मेरे मरण और जीवन को जानने के लिए एक पुष्प की वाटिका बना लो, उसमें सुगंध वाली एक नवमल्लिका लगा लो, उसको प्रतिदिन जल से सींचा करो और आनंद मंगल के साथ रहो। जिस समय और जिस दिन मेरा प्राणांत होगा उस दिन वह फूल सूख जाएंगे। जब यह फिर से हरे हो जाए तो समझ लेना कि मैं जीवित हूँ। देवीदास ऐसा समझाकर वहां से चला गया। इसके बाद वर और बाकी के बाराती जब मंडप में आए तो कन्या ने उसे देखकर कहा कि ये मेरा पति नहीं है, मेरा पति वह है जिसके साथ रात में मेरी बात हुई है, इसके साथ मेरा विवाह नहीं है। अगर यह वही है तो बताए कि मैंने इसे क्या दिया है। साथ ही कन्यादान के समय के आभूषण भी मुझे दिखाए। कन्या की सारी बातें सुनकर वह कहने लगा कि मैं ये सब नहीं जानता हूँ। इसके बाद सभी बाराती अपमानित होकर वहां से लौट गए।
फिर आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे माता, इस प्रकार देवीदास काशी चला गया। वहां जाकर उसने कुछ समय तक अध्ययन किया। फिर एक दिन उसे एक सर्प डसने के लिए आया, लेकिन सर्प उसको काट नहीं पाया, क्योंकि उसकी माता ने पहले ही बत्तीस पूर्णिमाओं का व्रत कर रखा था। इसके बाद खुद काल वहां पर पहुंचा। तब भगवान की कृपा से तभी वहां पर माता पार्वती और भगवान शिव आ गए। देवीदास को मूर्छित दशा में देखकर माता पार्वती ने भगवान शिव से प्रार्थना की कि महाराज, इस बालक की माता ने पहले ही बत्तीस पूर्णिमाओं का व्रत कर लिया है, आप इसको प्राणदान दे। भगवान शिव ने माता पार्वती के कहे अनुसार उस बालक को प्राणदान दिए। उधर उसकी पत्नी उसकी प्रतीक्षा कर रही थी। उसकी पत्नी ने जाकर देखा कि पुष्प और पत्र दोनों ही नहीं हैं, तो उसको बहुत अधिक आश्चर्य हुआ और उसने फिर से देखा कि कुछ ही समय में पुष्प वाटिका फिर से हरी भरी हो गई है, तो वह समझ गई कि उसका पति जीवित हो गया है। इसके बाद वह बहुत ही प्रसन्न हुई और अपने पिता से कहने लगी कि मेरे पति जीवित है, आप उनको ढूंढिए। फिर धीरे धीरे इसी तरह से सोलहवां वर्ष व्यतीत हो गया तो देवीदास भी अपने मामा के साथ अपने घर की तरफ चल दिया। वहीं दूसरी तरफ उसकी पत्नी के परिवार वाले भी उनको ढूंढने के लिए जा ही रहे थे कि उन्होंने देखा देवीदास और उसके मामा भी इधर ही आ रहे हैं। उनको देखकर उसके ससुर बहुत प्रसन्न हुए और उसे अपने घर पर लिवा ले आए। वहां पर सारा वगर इकट्ठा हो गया और कन्या ने भी उसे पहचान लिया। देवीदास ने इसके बाद अपनी पत्नी और अपने मामा को साथ लिया और वहां से अपने घर की तरफ चल दिया। उसके ससुर ने उसे बहुत सा दान दहेज दिया और जब वह अपने घर की तरफ चल रहा था तो उसके माता-पिता को लोगों ने खबर कर दी कि तुम्हारा पुत्र देवीदास अपनी पत्नी और मामा के साथ आ रहा है। ऐसा समाचार सुनकर पहले तो उन्हें विश्वास ही नहीं हुआ, लेकिन जब देवीदास आया और उसने अपने माता और पिता के पैर छुए तो देवीदास के माता-पिता अत्यधिक प्रसन्न हुए और उसको अपने हृदय से लगा लिया। दोनों के आने की खुशी में धनेश्वर ने बहुत दान और दक्षिणा ब्राह्मणों को दी और पूरा परिवार सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करने लगा। श्री कृष्ण जी कहते हैं कि हे माता, इस तरह से धनेश्वर को बत्तीस पूर्णिमाओं के व्रत के प्रभाव से संतान प्राप्त हुई। जो भी साधक इस व्रत को करता है वह जन्म जन्मांतर तक कोई भी दुख नहीं भोगता है। जो भी स्त्री इस व्रत को करती है वह सौभाग्यशाली रहती है। यह मेरा वचन है। यह व्रत संतान देने वाला, सुख देने वाला, साथ ही सभी प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला है। अब आप सुनिए उमा महेश्वर व्रत की कथा। मत्स्य पुराण में उमा महेश्वर व्रत का उल्लेख मिलता है। मत्स्य पुराण के अनुसार एक बार कैलाश पर्वत से भगवान शिवशंकर के दर्शन करके लौटते समय मार्ग में दुर्वासा ऋषि की भेंट भगवान विष्णु से हुई।
महर्षि दुर्वासा को भगवान शंकर ने आशीर्वाद स्वरूपी एक बिल्वपत्र की माला दी थी। जब महर्षि दुर्वासा की भेंट भगवान विष्णु से हुई तो उन्होंने वो माला भगवान विष्णु जी को दे दी। भगवान विष्णु ने महर्षि दुर्वासा से मिली हुई उस माला को स्वयं अपने गले में नहीं पहना, उन्होंने वह माला गरुड़ जी के गले में पहना दी। यह देखकर महर्षि दुर्वासा को क्रोध आ गया और उन्होंने क्रोध में आकर भगवान विष्णु से कहा कि तुमने मेरे आराध्य भगवान शंकर का अपमान किया है। उनके द्वारा दी गई माला मैंने तुम्हें उपहार स्वरूप दी और तुमने वह माला स्वयं नहीं पहनी और अपने गरुड़ को पहना दी। यह मेरा और मेरे भगवान शंकर का घोर अपमान है। इसीलिए अब मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम्हारा सारा वैभव नष्ट हो जाएगा, तुम श्रीहीन हो जाओगे, लक्ष्मी तुम्हारे पास से चली जाएगी, क्षीर सागर भी तुमसे छिन जाएगा और तुम्हारा शेषनाग भी तुम्हारी मदद नहीं कर पाएगा। महर्षि दुर्वासा ने जब उन्हें ऐसा श्राप दिया तो भगवान विष्णु ने उस श्राप को स्वीकार किया और फिर बड़े ही शांत स्वर में उन्होंने महर्षि दुर्वासा से पूछा कि हे महर्षि, आप मुझे इस श्राप का निवारण बताइए। तब महर्षि दुर्वासा ने भगवान विष्णु को उमा महेश्वर व्रत करने का परामर्श दिया। महर्षि दुर्वासा ने कहा कि उमा महेश्वर व्रत के करने से मेरे श्राप के कारण तुम जो कुछ भी खाओगे वो सब तुम्हें पुनः प्राप्त हो जाएगा। तब भगवान विष्णु ने भाद्रपद माह की पूर्णिमा पर उमा महेश्वर व्रत का अनुष्ठान किया। इस व्रत के प्रभाव से महर्षि दुर्वासा के दिए गए श्राप का निवारण हुआ और उन्हें लक्ष्मी जी के साथ साथ पुनः सभी खोई हुए वस्तुएं भी प्राप्त हो गई। इस व्रत को करने से मनुष्य जाने अनजाने में किए गए सभी प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है और उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और सभी प्रकार के दोषों का निवारण होता है और मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। बोलो भगवान शिव शंकर की जय, बोलो माँ पार्वती की जय। अब आप सुनिए गणेश जी की कहानी। और भगवान गणेश जी ने बालक का रूप धारण किया और बाल रूप में चुटकी भर चावल और एक चम्मच में दूध लेकर पृथ्वी पर घूमने निकले। वे सबको खीर बनाने के लिए कहते जा रहे थे, पर सब ने उनकी बात को अनदेखा कर दिया। इसी दौरान एक गरीब बुढ़िया माई अपने घर के दरवाजे पर बैठी थी। जब बुढ़िया माई ने देखा कि गणेश जी यहाँ से जा रहे हैं, तब उन्होंने कहा कि लाओ बालक, मैं तुम्हारी खीर बना देती हूँ। ऐसा कहकर गरीब बुढ़िया माई ने उनकी खीर बनाने के लिए एक भगोना चूल्हे पर चढ़ा दिया। इस पर गणेश जी ने कहा कि माँ जी, जो घर का सबसे बड़ा बर्तन हो उसे चूल्हे पर चढ़ाओ। बुढ़िया माई ने कुछ नहीं कहा। उसने सोचा कि बालक है, सबसे बड़ा पतीला चढ़ा देती हूँ। ऐसा सोचकर उन्होंने सबसे बड़ा पतीला चूल्हे पर चढ़ा दिया और कुछ ही देर में एक चमत्कार हुआ।
गणेश जी के दिए हुए चावल और दूध बढ़ गए और पूरा ही भगोना उनसे भर गया। इसी बीच गणेश जी नहाने के बाद खीर खाने की बात कहते हुए वहां से चले गए। पीछे से बुढ़िया के पोते पोती आए तो भूख लगने पर बुढ़िया ने उन्हें भी वह खीर खिला दी। खीर बनते देख रही पड़ोसन को भी बुढ़िया ने कटोरा भरकर खीर दे दी। वहीं बुढ़िया माँ की बहू ने भी चुपके से एक कटोरा खीर खा ली और एक कटोरा खीर छिपा कर रख ली। इसके बाद भूख लगी तो बुढ़िया माई ने भी खाने के लिए खीर हाथों में ले ली और जोर से आवाज़ लगाकर बुलाने लगी कि आजा रे गणेशिया, खीर खा ले। तभी गणेश जी वहां पर आ पहुंचे और बोले कि मैंने तो खीर पहले ही खा ली। तब बुढ़िया माई ने पूछा कि तूने खीर कब खाई? तब वे बोले कि जब तेरे पोते पोती, पड़ोसन व बहू ने खाई तभी मेरा पेट भर गया। इसके बाद जब बुढ़िया माई ने बाकी बची हुई खीर के बारे में पूछा तो गणेश जी ने कहा कि इस खीर को पूरे नगर में बांट दो। फिर बुढ़िया माई ने पूरे नगर में खीर बांट दी। जब राजा को इस बारे में पता चला तो उसने बुढ़िया माई को अपने दरबार में बुलाया और सारा माजरा जानकर उसने बुढ़िया का खीर का भगोना अपने यहाँ पर मंगवा लिया। पर राजमहल में जैसे ही वह भगोना पहुंचा तो उसमें कीड़े मकोड़े और जहरीले जानवर गिर गए। यह सब देखकर राजा ने वह बर्तन वापस से बुढ़िया माई को दे दिया और बुढ़िया माई के घर पर वापस आते ही वह बर्तन जैसा पहले था वैसा ही हो गया। इसके बाद बुढ़िया माई ने गणेश जी से फिर से पूछा कि अब मैं इस बची हुई खीर का क्या करूं? पूरे नगर में खीर बांट दी है, लेकिन अब भी खीर बची हुई है। तब गणेश जी ने कहा कि अपने घर के चारों कोनों में गड्ढे खोदकर इस खीर को वहां पर गाड़ दो। बुढ़िया माई ने गणेश जी के कहे अनुसार ही किया और खीर को चारों कोनों में गड्ढे खोदकर वहां पर गाड़ दिया और फिर बुढ़िया माई रात को सो गई। गणेश जी उसकी झोपड़ी को लात मारते हुए अंतर्ध्यान हो गए। अगले दिन जब बुढ़िया उठी तो उसने अपनी झोपड़ी महल में बदली हुई देखी और जहां पर उसने खीर गाड़ी थी वहां पर सब जगह उसे हीरे जवाहरात मिले। गणेश जी की कृपा जानकर बुढ़िया माई बहुत प्रसन्न हुई। इसके बाद बुढ़िया माई और उसका पूरा परिवार सकुशल रहने लगा। हे गणेश जी महाराज, जैसी कृपा आपने बुढ़िया माई पर की है वैसी ही हम सभी पर करना। इस कहानी को कहने वाले, सुनने वाले और हुंकारा भरने वाले सब पर रखना। जैसे भंडारे अपने बुढ़िया माई के भरे हैं वैसे ही हम सब के भरना। बोलो गणेश जी महाराज की जय। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। ये थी आज की कथाएं। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आपसे एक निवेदन है, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अवश्य ही शेयर करें। आप सभी का दिन शुभ और मंगलमय हो।